प्रश्नावली दो दशमलव पाँच, प्रश्न संख्या चौदह। तीन का वर्गमूल दशमलव के तीन स्थानों तक निकालिए। आइए निकालते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, ये तीन लिखते हैं और इधर से एक लंबवत रेखा और इधर से एक क्षैतिज रेखा खींचते हैं। तो ये अकेला अंक या संख्या है, तो इसमें कितने से दे सकते हैं भाग? एक से। एक एका एक, और ये आ गया हमारा शेष दो। अब चूंकि इसके बाद कोई और अंक या संख्या नहीं है और हमें दशमलव के तीन स्थानों तक वर्गमूल निकालना है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ एक दशमलव देंगे। तो यहाँ दशमलव देने के बाद जिस तरह से हम लोग भाग में यहाँ पर एक शून्य बैठाते थे, यहाँ भी बैठाएंगे, लेकिन फर्क ये होगा कि यहाँ हम एक जोड़ा शून्य बैठाएंगे। ये हो गया। अब हम इस एक को दुगना करते हैं और इस तरह से लिखते हैं कि इकाई का स्थान खाली रहे। अब यहाँ पर हम कुछ भी बैठाएंगे तो 20 से ज़्यादा होगा और इससे हम भाग देंगे तो ये 200 है, ये 20 होगा, 20 मान लेते हैं तो ये 200, तो 20 गुना 10 200 होता है, लेकिन यहाँ तो एक ही अंक बैठाना है। तो चलिए हम 9 बैठा के देखते हैं। आ, इसको 9, तो 9 नमा, अच्छा, नौ बैठा के देखते हैं तो नौ नवा इक्यासी का एक, हाथ में रहा आठ, नौ दूनी अट्ठारह और आठ छब्बीस, तो ये तो ज़्यादा हो रहा है। चलिए आठ बैठा के देखते हैं। तो अठी अठी चौंसठ के चार, हाथ में रहा छः, आठ दूनी सोलह और छः बाईस, ये भी ज़्यादा है। तो अब सात बैठा के देखते हैं। तो सात सत्ते उनचास के नौ, हाथ में रहा चार, सात दूनी चौदह और चार अट्ठारह, ये होगा। तो यहाँ पर हम सात बैठाएंगे और ये सात बार दे रहे हैं तो ये हो गया वन एट नाइन। अब इसको घटाते हैं, दस से नौ एक और ये नौ हो गया इधर, नहीं सॉरी ये ये हाँ नौ हो गया, तो नौ से आठ गया एक, और यहाँ एक हासिल ले लिए थे, एक बज गया, एक से एक शून्य। अब अब क्या करेंगे कि दशमलव तो हम पहले ही बैठा चुके हैं, तो यहाँ एक जोड़ा शून्य और देंगे, क्योंकि हमें दशमलव के तीन स्थानों तक निकालना है, अभी एक ही स्थान हुआ है।
अब हम इसको क्या करते हैं, सात को दुगना कर देते हैं। ये जो इकाई की अंक है सात, तो इसको दुगना कर देंगे या इसको समझेंगे कि इसमें सात जोड़ देंगे। तो ये अगर सत्ताईस में सात जोड़ देते हैं तो ये हो जा रहा है हमारा चौंतीस और इकाई का स्थान खाली है। अब यहाँ पर हमें जो आ, आ, कोई भी अगर हम यहाँ पर अंक बैठाएंगे तो ये तीन अंकीय संख्या हो जा रही है और ये चार अंकीय। तो हम अगर दो अंक अंकों को, इस दो अंकों को अगर इग्नोर कर दें तो यहाँ तीन बच रहा है और यहाँ भी इग्नोर कर देते हैं तो यहाँ ग्यारह। तो तीन से ग्यारह में कितनी बार जा सकता है? तीन बार। तो हम लोग तीन बैठा के देखते हैं, तीन। तो ये हो गया तीन तिहाई नौ और तीन चौके बारह का दो, हाथ में रहा एक, तीन तिहाई नौ और एक दस। आ, बिल्कुल सही है, इतना ही जाएगा। तो ये आ, तीन, ये तीन और ये हो गया वन ज़ीरो टू नाइन। अब इसको घटा रहे हैं, दस से नौ एक और ये आ, हो गया नौ, नौ से दो सात, यहाँ से तो हासिल ले लिए तो ये शून्य, ये शून्य। अभी दो ही अंक हुआ है, अभी और हमें चाहिए एक अंक, तो एक जोड़ा शून्य और बैठा रहे हैं। और यहाँ इधर क्या कर रहे हैं कि इस तीन को हम दुगना कर देंगे तो ये हो जाएगा छः चार और ये तीन। अब यहाँ पर कुछ भी बैठाएंगे तो ये चार अंकीय संख्या हो जाएगी और ये भी चार अंकीय संख्या है। और इधर जो है ये तीन है और यहाँ सात है, तो तीन से सात में कितनी बार जा सकता है? दो बार। तो दो बैठा के देखते हैं, तीन चार छः दो गुना दो, तो ये हो जाएगा दो दूना चार, दो छक बारह का दो, हाथ में रहा एक, दो चौके आठ, एक नौ, दो तिहाई छः। चलिए ये छः नौ दो चार, अरे यहाँ पर तो लिखे ही नहीं, ये ये आ, दो और यहाँ दो, हाँ ये दो दो किए तो अब ये लिख रहे हैं। चलिए तो दस से चार, दस से चार ये हो गया छः और ये नौ से दो सात, ये शून्य हो गया और इधर से एक लिए तो दस, दस से नौ एक और ये छः हो गया था, इधर से एक ले लिए तो ये शून्य। तो हमारा तीन का वर्गमूल आ गया एक दशमलव सात तीन दो। प्रश्न संख्या पंद्रह, सोलह हजार तीन सौ चौरासी का वर्गमूल निकालना है और इसका मान निकालकर इसका उपयोग करके ये जो दिया गया है इसका मान निकालना है। तो सबसे पहले हम इस संख्या का वर्गमूल निकालते हैं दीर्घ विभाजन विधि से। तो इसे सबसे पहले हम लिखते हैं एक छः तीन आठ चार यानी सोलह हजार तीन सौ चौरासी। अब एक लंबवत और एक क्षैतिज रेखा खींचते हैं।
अब दाहिनी ओर से एक एक युग्म पर बार लगाते हैं। ये पहला बार हो गया, ये दूसरा बार हो गया और ये एक पर, ये जो अकेली आ, अकेला अंक है इस पर एक बार हो गया। तो सबसे पहले तो एक में भाग देंगे तो निश्चित रूप से ये एक से ही होगा, एक एका एक और ये घटाते हैं तो ये हो गया शून्य। अब ये तिरसठ को हम इस शून्य के बगल में दाहिनी ओर लिखते हैं और अगला स्टेप होगा कि हम इस एक को दुगना करके यहाँ लिखते हैं इस तरह से कि इसके दाहिने साइड में एक अंक के लिए स्थान रिक्त रहे। तो यहाँ अगर हम कुछ भी बैठाएंगे तो ये 20 से ज़्यादा हो जाएगा और ये तिरसठ है। तो तीन बैठा के हम देखते हैं थोड़ा, आ, तीन, तो तीन तिहाई नौ, तीन दूनी छः ज़्यादा हो जा रहा है। तो अब दो बैठा के देखेंगे तो ये चौवालीस हो गया, तो यही होगा। तो यहाँ हम दो बैठाएंगे और यहाँ भी दो बैठाएंगे तो ये हो गया चौवालीस। ये तेरह, तेरह से चार गया आ, तो ये नौ और ये पाँच हो गया, पाँच से चार एक उन्नीस। अब ये अगली दो संख्या, दो अंक जो है चौरासी, इसे अब उतारते हैं आठ चार। ये आ, अब क्या करेंगे कि ये जो इकाई वाला दो है इसको दुगना कर देते हैं, तो ये हो जा रहा है चौबीस। दुगना कर दिए अर्थात इसमें दो जोड़ दिए बाईस में चौबीस हो गया। और यहाँ पर एक दाहिने वाला स्थान को हम रिक्त रख रहे हैं। अब हमें ऐसा अंक यहाँ बैठाना है कि ये इतना आ जाए या इससे कम आए। तो हम लोग जानते हैं कि किसी संख्या के इकाई में अगर दो और आठ रहे तो उसके वर्ग के इकाई में, वर्ग संख्या के इकाई में चार होता है। तो हम लोग दो और आठ बैठा के देखते हैं, आ, लेकिन दो बैठाएंगे तो बहुत बहुत कम हो जाएगा, ये उन्नीस है, ये बहुत कम हो जाएगा। तो आठ बैठा के देखते हैं, दो चार आठ गुना आठ, सॉरी बराबर, तो अठी अठी चौंसठ का चार, हाथ में रहा छः, आठ चौके बत्तीस और छः अड़तीस का आठ, हाथ में रहा तीन, आठ दूनी सोलह और तीन उन्नीस। ये आठ से चला गया तो यहाँ आठ और ये आठ और ये वन नाइन एट फोर ये माइनस करते हैं तो ये शून्य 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 शून्य, तो हमारा आ, इसका वर्गमूल आ गया एक सौ अट्ठाईस। अब हम इसका मान निकालेंगे तो ये है एक छः तीन दशमलव आठ चार जोड़ एक छः, सॉरी यहाँ पर दशमलव है, एक दशमलव, फिर से साफ से लिखते हैं, ये है एक दशमलव छः तीन आठ चार। इसे हम इस तरह से लिख सकते हैं, ऐसे एक छः तीन आठ चार बटा ये दशमलव के बाद दो अंक है ना, तो एक पर दो शून्य, ये थोड़ा नीचे से जाएगा, ठीक। और यहाँ, यहाँ भी इसी तरह से करेंगे, एक छः तीन आठ चार और बटा एक पर दशमलव के बाद कितने अंक है, चार, तो चार शून्य, एक दो तीन चार। अब इसे हम इस तरह से लिख सकते हैं, आ, इसका वर्गमूल एक छः तीन आठ चार यानी सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी का वर्गमूल और ये एक सौ का वर्गमूल। और यहाँ, यहाँ भी उसी तरह से लिखेंगे, एक छः तीन आठ चार और बटा ये, आ, इसका एक पर चार शून्य। तो अभी हमने इसका वर्गमूल निकाला है, कितना आया है, एक सौ अट्ठाईस। तो ये एक सौ अट्ठाईस बटा सौ का वर्गमूल दस, और यहाँ फिर एक सौ अट्ठाईस और ये इसका वर्गमूल ये है इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, चार शून्य है यहाँ पर, तो वर्गमूल करेंगे तो दो शून्य होगा, तो ये हो गया। अब यहाँ हम देख रहे हैं कि एक शून्य है, है ना, तो ये बारह दशमलव आठ हो जाएगा, बारह दशमलव आठ, और ये हो जाएगा एक दशमलव दो आठ। अब इसको जोड़ देंगे, चलिए इसको जोड़ देते हैं, बारह दशमलव आठ और ये एक दशमलव दो आठ, तो ये हो गया आठ और आठ दो दस का शून्य, हाथ में एक दो और एक तीन और एक चार, ये चौदह दशमलव आठ, दस, चौदह दशमलव शून्य आठ, है ना, ये हमारा आंसर आ गया। अब हम कुछ विशेष तरह के प्रश्नों को देखते हैं। पचहत्तर का वर्गमूल बटा तीन का वर्गमूल, तो आ, इसका मान हमें निकालना है। तो देखिए इसको कैसे निकालते हैं, ये हम इस तरह से लिख सकते हैं, पचहत्तर बटा तीन और ये इस पूरे का वर्गमूल। तो ये क्या हो जाएगा, ये तीन से पचहत्तर कैंसिल होगा पच्चीस बार में, तो ये बच जाएगा यहाँ पच्चीस, और हम जानते हैं कि पच्चीस का वर्गमूल क्या होता है, पाँच। चलिए बड़ा ट्रिकी क्वेश्चन था। अब दूसरा ट्रिकी क्वेश्चन देखते हैं, आ, आठ का वर्गमूल गुना दो का वर्गमूल। चलिए तो इसे हम इस तरह से लिख सकते हैं, आठ गुना दो और इस पूरे का वर्गमूल। तो ये क्या हो जा रहा है, आठ दूना दो सोलह और सोलह का वर्गमूल हम जानते हैं चार। देखिए ये भी बड़ा ट्रिकी था। अब तीसरा नंबर प्रश्न, यदि 1225 का वर्गमूल 35 है तो आ, ये दिया हुआ है, इसका मान ज्ञात करना है। आइए इधर से मान ज्ञात करते हैं। तो अभी पहले हमने अभी यही इस तरह का प्रश्न बनाया था। चलिए, तो ये हमें निकालना है, ये बारह दशमलव दो पाँच और जोड़ ये शून्य दशमलव एक दो दो पाँच। तो हम क्या करेंगे, इसको इस तरह से लिखेंगे। बारह दो दो पाँच को हम लिख सकते हैं एक पर दो शून्य यहाँ बटा में, क्योंकि दशमलव के बाद दो अंक है। अब यहाँ यहाँ हम लिख सकते हैं एक दो दो पाँच और बटा में एक पर आ, कितने शून्य हो जाएंगे, दशमलव के बाद देखिए एक दो तीन चार, तो चार शून्य, एक दो तीन चार। तो अब इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, ये बारह दो पाँच यानी एक हज़ार दो सौ पच्चीस बटा सौ का वर्गमूल। और यहाँ भी इस तरह से कर सकते हैं, ये आ, ये बटा एक पर ये चार शून्य और इसका वर्गमूल। तो यहाँ तो दिया हुआ है, पहले से निकाला हुआ है, हमें निकालने की जरूरत नहीं है। पैंतीस ये हमने लिख लिया पैंतीस, और सौ का वर्गमूल होगा दस, और यहाँ ये पैंतीस और ये एक पर चार शून्य है तो इसका वर्गमूल एक पर दो शून्य यानी एक सौ। तो ये हो जाएगा तीन दशमलव पाँच और ये हो जाएगा शून्य दशमलव तीन पाँच। आइए इसको जोड़ते हैं। आ, ये अच्छा यहाँ रफ में करते हैं, तीन दशमलव पाँच और ये दशमलव शून्य दशमलव तीन पाँच, तो ये हो गया पाँच, पाँच तीन आठ दशमलव तीन, तो ये हो गया तीन दशमलव आठ पाँच। हमारा चौथा प्रश्न कुछ इस तरह से है, रूट थ्री जोड़ रूट बारह का वर्गमूल। तो इसका मान निकालेंगे। आ, ये किस पर आधारित है, हम लोग सर्वसमिका जानते हैं, कौन सा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर। ये क्या होता है, A square plus B square plus two A B. यहाँ ए की जगह रूट थ्री है और बी की जगह रूट बारह, तो इसका हो जाएगा रूट थ्री का स्क्वायर जोड़ रूट बारह का स्क्वायर और जोड़ दो गुना रूट थ्री और इंटू रूट बारह। तो ये रूट थ्री का स्क्वायर क्या हो जाएगा, ये ऐसे हो जाएगा रूट थ्री इंटू या थ्री, और ये हो जाएगा बारह गुने बारह, और ये हो गया दो गुना, और ये रूट के अंदर ही हो जाएगा तीन गुने बारह। तो ये हो गया यहाँ वर्गमूल इसका तीन, इसका बारह और इसका दो गुना, और ये बारह तीन छत्तीस हुआ। तो ये हो गया तीन जोड़ बारह जोड़ दो गुना और छत्तीस का वर्गमूल छः, तो तीन जोड़ बारह जोड़ बारह, तो ये कितना हो गया बारह बारह चौबीस और तीन सत्ताईस। थोड़ा ट्रिकी क्वेश्चन था लेकिन आसान था।